लो जी पहली रिबन हम लगाने लगे हैं।
एक भाई ने मुझे मैसेज किया था, यार आपने ये हैंडल बार कैसे लगाए हैं। बिल्कुल इजी है भाई, आप घर पे भी लगा सकते हो। माड़ी गार्ड अगला माड़ी गार्ड जैन ने सारा कुछ जैन ने बस कोई सामान मतलब चेंज किया, रिम वगैरह ठीक है, हैंडल ठीक है, या बस थोड़ी बहुत ही डेकोरेशन की। लो जी माशाल्लाह ब्यूटी अपनी रेडी है और जो हमने सामान लगाना है वो हमारा ऊपर पड़ा हुआ है। हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हो आप सब लोग? I hope सब ठीक ठाक और खैर खैरियत से होंगे।
ठीक है भाई, ओके।
तो यार जैसे मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि यार जो हमारी आधी मॉडिफिकेशन है वो हो गई है और जो आधी है ना वो यार मैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में दिखा दूंगा, क्योंकि यार वीडियो थोड़ी लंबी हो जाती है तो इसलिए यार। तो यार आज ना बहुत सारे काम करना है, कुछ भाई लोगों के कमेंट्स हैं उनके भी रिप्लाई मैंने करना है। तो यार सबसे जो पहला कमेंट था ना यार, वो एक भाई मुझे बोल रहा था कि यार बाइक से हट के ना थोड़ा और व्लॉग भी बना लिया करो। ये मतलब था कि भाई बाइक से हट के ना थोड़े अपने पर्सनल व्लॉग भी बना लिया करो।
ओके।
तो भाई इंशाल्लाह ट्राई करूंगा, तो थोड़ा ना साथ ऐड मैं कर दिया करूंगा।
शुक्रिया शुक्रिया।
बाहर चलते हैं, ठीक है, आज बहुत सारे काम करना है। तो बाइक अपनी रेडी। लो जी माशाल्लाह ब्यूटी अपनी रेडी है और जो हमने सामान लगाना है वो हमारा ऊपर पड़ा हुआ है। ये रिबन है कुछ, आज ये रिबन लगाएंगे और जो स्कल है ना वो हमने लगाना है इधर, ठीक है, रिबन भी इधर लगानी है। बाइक को बाहर निकालते हैं, बाहर जाते हैं और सीधा आपसे ना बाहर मिलते हैं।
Twenty-four hours later.
तो लो भाई आज हम सबसे पहले अपनी बाइक की हवा चेक करेंगे, क्योंकि कल भी हम आए थे और ये बंदा नहीं बैठा था। आज हम सामने खड़ा है तो भाई आज हमारा काम हो जाएगा, क्योंकि यार पिछले टायर की हवा बहुत सारी कम है।
हवा तो चेक करते हैं जी। त्रेवी माड़ा
ब्रेका बढ़िया जालिमा मरे नहीं बंदा मस्त कर लगा दे।
नहीं है ये ट्यूबलेस है, ये पंचर लगा है, ट्यूबलेस ट्यूबलेस है, अगले ट्यूब है।
कैसे भी करके निकाल मेरे भाई, मैं फंस गया हूँ यार।
माड़ी गार्ड जैन ने सारे कुछ जैन ने बस कोई सामान मतलब चेंज किया, रिम वगैरह ठीक है, हैंडल ठीक है, या बस थोड़ी बहुत ही डेकोरेशन की थे।
लो भाई टायर की हवा भरने लगे हैं। अब चेक करते हैं कि आगे वाले टायर में कितनी बची हुई है हवा और पीछे वाले टायर में कितनी बची हुई है। आगे वाला जो टायर है इतनी हवा उसमें कम नहीं थी, लेकिन जो पीछे वाला टायर है ना भाई मुझे फील होता है कि इसके अंदर काफ़ी सारी हवा कम है। तो भाई वहाँ खड़े हैं टंकी के साथ, मैं यहाँ पाइप लगा के बैठा हूँ। अभी तक देख रहे हो यार हवा आ रही है।
बैग कितनी रखी है? हाँ पचपन, ठीक है
भाई मैं चलता हूँ। Okay okay bye, okay bye.
And it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, Filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no.
Six months later.
So finally जी आ गया हूँ मैं बाहर और ये रही माशा ब्यूटी। एक तो यार धूप बहुत ज़्यादा है इसलिए मैंने इसको थोड़ा सा छाँव पे खड़ा कर दिया है। तो सबसे पहले ना मैं आप भाइयों के कमेंट्स के रिप्लाई करता हूँ जो आपने मुझे मैसेजेस किए हैं। तो सबसे पहले इसको लाते इधर। लो जी ब्यूटी अपनी बिल्कुल सामने आ चुकी है। और जो सबसे पहला कमेंट है ना भाई, उसका मैं आपको रिप्लाई देने वाला हूँ। एक भाई ने मुझे मैसेज किया था यार आपने ये हैंडल बार कैसे लगाए हैं। बिल्कुल इजी है भाई, आप घर पे भी लगा सकते हो। सबसे पहले ये ग्रिप देख रहे हो भाई, इस तरह की आपने ग्रिप ले लेनी है। जेन्युइन आपने उतार देनी है भाई, वो ख़राब हो जाती है। तो ये जेन्युइन से भी अच्छे वाली ग्रिप मैंने यहाँ लगाई है। तो ग्रिप को आपने काटना है, ठीक है। ये आप ऐसे समझ लो ये पूरी ग्रिप है, ग्रिप को आपसे आपने यहाँ से काटना है, ठीक है। काटने के बाद आपने यहाँ पर लगाना है। उसके बाद आपने ये ना हैंडल बार लगा देना है, ठीक है। हैंडल के अंदर छोटी सी पिन होती है जो चली जाती है हैंडल के अंदर। उसके बाद जब हम इसको टाइट करते हैं ना, जो इसके अंदर छोटी सी पिन होती है ना वो थोड़ी खुलती है तो अंदर ये पकड़ कर लेती है, तो आप आपका जो हैंडल बार है ना भाई इजीली लग जाता है। अगर आपके पास ये वाली है, ये है ना एल की है ना, तो आप इसको घर पे भी लगा सकते हो भाई, ईजी है। और जो हमारा दूसरा कमेंट था ना भाई, वो कमेंट बहुत ज़्यादा मुश्किल कमेंट है भाई। एक भाई ने मुझे कहा कि यार आपने ना अपनी बाइक ओवर कर दिया है मॉडिफिकेशन के हवाले से। तो भाई मुझे ये देख के बताएं भाई आपको कहाँ से ओवर लगती है बाइक। आपने देख ली, ठीक है, आपको ओवर लगी है, आपने मुझे बता देना है कि भाई क्या चीज़ ओवर लग रही है भाई, वो हम उतार देंगे। सबसे पहले मैं आपके कमेंट का रिप्लाई देता हूँ, ठीक है। उसके बाद ना मैं आपको बताऊँगा कि मुझे क्या चीज़ें इसमें ओवर लगती हैं जो कि मैं उतारने वाला। ये देख सकते हो जेन्युइन है भाई, कोई मॉडिफिकेशन भी नहीं की, फ्रंट बिल्कुल जेन्युइन है, ठीक है। इंजन देख सकते हो आप, चैन कवर बिल्कुल स्टॉक है, सिंपल हालत में है भाई। अब जो मुझे चीज़ ओवर लगती है भाई मैं आपको बताता हूँ, ये मुझे ओवर लगता है, ये जो बटन है ना, ये बटन मैं उतारूंगा। इसके बाद ये चीज़ मुझे थोड़ी ओवर लगती है भाई, ये वाली चीज़, ठीक है। ये अभी ये अभी हम उतार देते हैं और कुछ। और उसके बाद उसके बाद ना इसकी बैक लाइट ये है थोड़ी हैवी, मैं कहता हूँ यार थोड़ी नॉर्मल लगा दूँ। तो उसके बाद ये नंबर प्लेट यार थोड़ी मेरी पुरानी हो गई है, तो नंबर प्लेट मैंने चेंज करनी है। और बस मुझे ये दो तीन चीज़ें इसमें ओवर लगती हैं जो कि मैं बहुत जल्द इंशाल्लाह चेंज करने वाला हूँ। अगर आपको कोई भी चीज़ ओवर लगे इसमें तो आप मुझे कमेंट कर दिया करो यार, इंशाल्लाह ना मैं उस पर वर्क करूँगा। आपके जितने भी कमेंट थे आपका मैंने रिप्लाई कर दिया है, ठीक है। और एक जो कमेंट रहता है ना यार वो साउंड टेस्ट का है, तो वो मैं आपको लाइव करके दिखा दूँगा। तो यार ये देख सकते हो गर्मी बहुत ज़्यादा है यार, धूप बहुत ही ज़्यादा है। तो मैं ये सोच रहा हूँ कि घर चलते हैं, घर जाके ना जो हमने यहाँ काम करना है ना वो घर जाके फिर मैं आपको दिखाता हूँ।
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit.
तो यार यहाँ से गुजरते हुए मुझे एक काम याद आ कि मैंने लेनी थी टैबलेट, मैंने सोचा यार लेता जाऊँ वरना अगेन मुझे चक्कर पड़ जाएगा। तो यार जैसे भी स्टोर पे गया तो स्टोर वाले चाचे ने बाइक देखी, तो चाचा भी पूछ रहा था बाइक के मॉडिफिकेशन ये वो सब कुछ, उसको भी मैं सारी स्टोरी सुना के आ रहा हूँ। जो भी बंदा मिलता है वही बस इसी का ही पूछ रहा है।
A few moments later.
हाँ लो जी, तो आ गए हम घर, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया यार गर्मी थी बाहर बहुत ज़्यादा, तो इसीलिए हमें घर आना पड़ा। एक तो यार रोज़ आया ना इसीलिए, वरना एडजस्ट कर लेते। तो ये चेक करें जी, सामान हमारा सारा निकला हुआ है और ये हमारे कुछ औजार वगैरह हैं, प्लास होगी, चाबी होगी, और ये रिबन हम लगाने वाले हैं इधर, ठीक हो गया जी। इस सकल को हम उतारने वाले हैं, इस सकल की जगह ये वाला सकल लगाने लगे, ठीक है। तो ये चेक करें जी कैसे हमें जुगाड़ करके इसको लगाया हुआ है, ये चेक करें, हर एक चीज़ इसकी जेन्युइन है। लो जी, पहली रिबन हम लगाने लगे हैं, ठीक है। यहाँ पे इसको पहले खोल लेते हैं, ये देखो, सबसे पहले इसको अंदर से ऐसे फोल्ड कर लेंगे अच्छी तरह। लगाने के बाद तो जी माशाल्लाह दो रिबन हमारी लग चुकी हैं और अभी ना दो और रहती हैं, वो लगानी है। और ये हमने यहाँ से काटना है इसको, अभी फ़िलहाल इसको ऐसे रहने देते हैं, कंप्लीट करके ना फिर इसकी बाद में कटिंग करेंगे। लो जी माशाल्लाह रिबन हमारे यहाँ के लग चुके हैं। अभी तो वेट करें, ये सकल अभी लगना यहाँ पे बाकी है। ये सकल लगा के आपको असल लुक चेक कराते हैं। और ये सकल की जगह बना रहे हैं यहाँ पे, सकल ये लग गया जी, और इसको लगाएंगे इसके। लो जी माशाल्लाह एक साइड हमारी हो गई है फाइनल, ठीक है। चेक कर सकते हो जी हमारे कारनामे, क्लोज करके चेक कर रहा हूँ, ये चेक करें जी, वाह लुकिंग वेरी नाइस यार माशाल्लाह। बहुत मेहनत लगी है यार, एक एक चीज़ देखनी पड़ती है। लो जी माशाल्लाह बैक साइड तो हमारी हो गई है जी कंप्लीट। अब रहती है ये वाली साइड, अब ये इंजन पे लगाना है हमने, एक इधर एक उधर। अब ये लगा के आपको ना फिर चेक कराते हैं ना, ऐसे तो नहीं पता चलेगा ना आपको।
तो एक रिबन ना मैंने काट ली थी, ठीक है, उसकी फिटिंग बिठा के ना बिल्कुल ओके करके अब ना ये इंजन वाले टापे पे मैं लगा रहा हूँ। तो लगाने के बाद अब इसकी प्रॉपर सेटिंग करेंगे, फिटिंग करेंगे, मीन्स के प्रॉपर इसको काट लेंगे। काटने के बाद ना इसको हीट देनी पड़ेगी। तो हीट देने के लिए मैंने एक अदद लैडर इस्तेमाल किया है जी। अब इसको ना प्रॉपर हीट दे के प्रॉपर इसकी जो है ना नुकरें वगैरह बिल्कुल हम अच्छे से बिठा देंगे ताकि दोबारा ये उतरे ना।
लो जी एक लाइन हमने यहाँ पे लगा दी है, ठीक है। वैसे यार इसका डिज़ाइन थोड़ा लंबा चौड़ा था तो मैंने शॉर्ट किया इसको, एक पट्टी इस पर लगा दिया है। इसके ऊपर एक और लगाई थी इस तरह से, लेकिन वो यार थोड़ी अजीब लग रही थी, बुरी लग रही थी, तो वो मैंने उतार दिया है। अब इस पर ना हम एक काम करेंगे, इस पर ना एक लोगो लगा देंगे ब्लैक कलर का, कोई डेंजरस ऐसा लोगो लगाएंगे जैसे ये लगे ना, ये जगह हमारी कंप्लीट हो जाएगी। इसके अलावा ये मैं आपको दोबारा दिखा दूँ, ये यार बहुत प्यारा लग रहा है माशाल्लाह, चेक करें।
ठीक है, आज की हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब लाजमी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।